गर्मी हो या सर्दी या फिर हो बरसात, राजधानी रांची में बिजली की आंख मिचौली से लोगों का हुआ जीना मुहाल। रांची में गर्मी और बारिश दोनों हालात में राजधानी वासियों की बिजली की वजह से मुश्किलें थमती नजर नहीं आ रही हैं। बिजली नहीं होने के कारण पानी की किल्लत का भी सामना करना पड़ रहा है। किसी भी वार्ड में चले जाइए, 55 वार्ड में हर जगह बिजली की घंटों कटौती हो रही है। कहने को राजधानी है, लेकिन 10 से 12 घंटे बिजली कटौती होने की वजह से आम लोग हलकान हैं। लेकिन बिजली विभाग का दावा है कि रोजाना झारखंड को 2000 मेगावाट बिजली की आपूर्ति की जा रही है। दावा तो यह भी है कि ग्रामीण इलाकों में 15 घंटे और शहरी क्षेत्र में 21 घंटे बिजली दी जा रही है। लेकिन हकीकत क्या है, जरा पंखा झेलते इन स्थानीय निवासियों की तस्वीर के जरिए आप समझिए।
हम लोग के 8 बजे लाइन जाता है तो 10-11 बजे लाइन आता है और उसका बाद फिर 3 बजे भोर का लाइन काट देता है। लाइन रहता है तो वोल्टेज नहीं, पानी मोटर चलाने के प्रॉब्लम बहुत है। बच्चा लोग के पढ़ाई लिखाई सब नहीं हो पा रहा है। सरकार दावा करता है कि हम लोग बिजली के ये करेंगे वो करेंगे, हम लोग समय पर बिजली बिल भरते हैं, फिर भी हम लोग के कोई चीज़ का सुविधा नहीं दिया जाता है।
देखिए, रघुवर दास सरकार ने, हमारे सरकार ने रांची में बोले थे 24 घंटा बिजली देंगे, पर इस दावा का पूरा कलई खुल चुका है। रांची में लगभग लगभग 45 डिग्री, 44 डिग्री, 42 डिग्री तापमान है और राजधानी में बिजली की समस्या अभी खड़ी हो चुकी है। बिजली जो आती भी है तो उसमें उतना वोल्टेज नहीं रहता कि मोटर चल सके और अभी हम लोग टैंकर से पानी मंगवा के मोहल्ला में सप्लाई किया जा रहा है।
बिजली नहीं, दिन दिन भर कटा रहता है, दो दो तीन तीन दिन लाइट जाता है तो नहीं रहता है। लाइट के चलते पानी को उतने तरस है आदमी के। <clears throat> पानी बाहर तो मर रहा है आदमी। 20 साल से रह रहे हैं, क्या हो रहा है, कुछ नहीं।